हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel free online teaching one में। तो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम प्री बोर्ड एग्ज़ाम 2021-22 class 10th subject English का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको कक्षा 10 विषय हिंदी और विज्ञान का प्री बोर्ड पेपर हल सहित सॉल्यूशन के साथ उपलब्ध करा दिया है। यदि आपने इसके पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट या नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं। और इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइए ताकि कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले सेक्शन ए में आपको रीडिंग अर्थात इस प्रकार से आपको अनसीन पैसेज दी गई हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 में आपको इस प्रकार से अनसीन पैसेज दी गई है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चंस का जो आंसर होगा यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। दूसरे क्वेश्चंस का जो आंसर होगा यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन होगा। इसके बाद तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर होगा यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पर चौथे क्वेश्चन का जो आंसर होगा इस अनसीन पैसेज में से आपको देखकर लिखना है। तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना है, अर्थात पीपल से लेकर आपको पिक्चर तक यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पर पांचवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार से सभी प्रश्नों के आंसर आप अच्छे से लिखते जाएं। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 में आपको एक अनसीन पैसेज दी गई है। तो यहाँ पर हम इन सभी प्रश्नों के आंसर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन का आंसर ए नंबर का ऑप्शन होगा, दूसरे क्वेश्चन का आंसर भी ए नंबर का होगा। इसके बाद यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर होगा सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चौथे क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसके बाद पांचवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन का राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 में आपको इस प्रकार से नोट्स मेकिंग समरी पूछी गई है। तो यहाँ पर हम इसका आंसर देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 3 का। तो इस प्रकार से आपके क्वेश्चन नंबर 3 के सभी प्रश्नों के आंसर हो जाएंगे। यहाँ पर टाइटल आपको इस प्रकार से लिखना है। इसके बाद इस प्रकार से आपको नोट्स बनाना है। तो आप वीडियो को रोककर या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर इन सभी प्रश्नों के उत्तर को आप अच्छे से लिख सकते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है ताकि सभी को इसका सॉल्यूशन उपलब्ध हो सके। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 है, you are Anoop Sharma studying in government high school Rewa. Write an application to the principal of your school requesting him to issue your transfer certificate. Your father has been transfer to Bhopal. तो यहाँ पर हम TC अर्थात ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की यहाँ पर हम एप्लीकेशन देखने वाले हैं।
तो इस प्रकार से यह ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की एप्लीकेशन हो जाएगी। सिर्फ यहाँ पर आपको जो भी क्वेश्चन में स्कूल का नाम दिया गया, गवर्नमेंट हाई स्कूल यहाँ पर रीवा दिया गया, तो यहाँ पर स्कूल का नाम इस प्रकार से आपको लिखना है। सब्जेक्ट में आपको एन एप्लीकेशन फॉर TC अर्थात ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन में बताया गया है कि आपके पिताजी का जो यहाँ पर स्थानांतरण कहाँ हो गया है, भोपाल हो गया है। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, भोपाल लिखना है। और यहाँ पर क्वेश्चन में नाम भी दिया गया है अनूप शर्मा, तो यहाँ पर आपको अनूप शर्मा लिखना है। तो इस प्रकार से आप वीडियो को रोककर या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर इस एप्लीकेशन को आप अच्छे से लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 में आपको निबंध पूछा गया है, तो इन चारों निबंध में से आप किसी एक निबंध को अच्छे से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम माई हॉबी का निबंध देखने वाले हैं, इसलिए आपको अच्छे से अच्छी राइटिंग में लिखना है ताकि आपको पूरे में से पूरे अंक मिलें। तो इस प्रकार से माई हॉबी का निबंध हो जाएगा। तो सबसे पहले पहले पॉइंट में आपको इंट्रोडक्शन लिखना है, दूसरे पॉइंट में माई हॉबी लिखना है, तीसरे पॉइंट में आपको my garden लिखना है यहाँ तक। फिर इसके बाद आपको लास्ट में कंक्लूजन लिखना है। तो इस प्रकार से कंक्लूजन का यहाँ पर चौथा पॉइंट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप वीडियो को रोककर इस निबंध को आप अच्छे से लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 6 है। इस चित्र को देखकर यहाँ पर आपको इसका वर्णन करना है, तो हम इसका आंसर देखने वाले हैं। साथ ही साथ जो कि आपको सेक्शन सी ग्रामर में इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं इनके आंसर, और क्वेश्चन नंबर 8 में आपको do as directed any 5। तो यहाँ पर हम इन तीनों प्रश्नों के आंसर एक साथ देखने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 7 और क्वेश्चन नंबर 8। तो सबसे पहले आपके क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको चित्र को देखकर इस प्रकार से आपको आंसर लिखना है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक इस प्रश्न के उत्तर को आपको अच्छे से लिख लेना है। यह आपके क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 में इस प्रकार से आपको ग्रामर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 7 के सभी प्रश्नों के आंसर हो जाएंगे। तो इनको आप अच्छे से नोट कर लें। पहले क्वेश्चन का आंसर एन होगा, दूसरे क्वेश्चन का आंसर ऑफ होगा, तीसरे क्वेश्चन का आंसर बीकम होगा, चौथे क्वेश्चन का आंसर should होगा, पांचवें क्वेश्चन का आंसर because होगा और छठवें क्वेश्चन का आंसर एनी होगा। तो इस प्रकार से आपके क्वेश्चन नंबर 7 के सभी प्रश्नों के आंसर हो जाएंगे। इनको आप अच्छे से नोट कर लें। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 में आपको do as directed पूछे गए, इनमें से आपको कोई भी 5 क्वेश्चंस के आंसर लिखना है। तो ये आपके पहले क्वेश्चंस का आंसर हो जाएगा। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन, तीसरे, चौथे, इस प्रकार से सभी प्रश्नों के आंसर हो जाएंगे। तो इनमें से आपको कोई भी 5 क्वेश्चंस के आंसर को आपको अच्छे से लिखना है।
इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 में आपको इस प्रकार से ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इनमें से आपको एनी 6 करने हैं, आपको 7 दिए गए हैं, 7 में से आपको कोई 6 के आंसर लिखना है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चंस का आंसर ए नंबर का ऑप्शन होगा, दूसरे क्वेश्चंस का जो आंसर होगा बी नंबर का होगा, तीसरे क्वेश्चंस का आंसर यहाँ पर बी नंबर का होगा, चौथे क्वेश्चन का आंसर जो होगा ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, पाँचवें क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन होगा, छठवें क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसके बाद सातवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 में आपको इस प्रकार से अनसीन पैसेज पूछी गई है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10 में ए वाले क्वेश्चन में आपको इस प्रकार से अनसीन पैसेज पूछी गई है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन का आंसर ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, दूसरे क्वेश्चन का जो आंसर होगा यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर होगा यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10 के बी वाले क्वेश्चन में आपको इस प्रकार से पोएम एक्सट्रैक्ट पूछी गई है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन का आंसर ए नंबर का ऑप्शन होगा, दूसरे क्वेश्चन का आंसर बी नंबर का होगा, तीसरे क्वेश्चन का जो आंसर होगा यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर क्वेश्चन नंबर 16 तक सभी प्रश्नों के आंसर देखने वाले हैं। इस प्रकार से आपको आंसर क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। तो सबसे पहले आपके क्वेश्चन नंबर 11 के सभी प्रश्नों के आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 11 में आपको कुल 7 क्वेश्चन दिए गए हैं, जिनमें से आपको कोई भी 6 क्वेश्चन के आंसर को लिखना है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, दूसरे क्वेश्चन का आंसर यहाँ तक होगा, तीसरे क्वेश्चन का आंसर यहाँ तक हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर चौथे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो सभी प्रश्नों के आंसर को आप अच्छे से लिखते जाएं। इसके बाद यहाँ पर पाँचवें और छठवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यहाँ पर छठवें क्वेश्चन का आंसर होगा और सातवें क्वेश्चन का आंसर होगा। तो इस प्रकार से सभी प्रश्नों के आंसर को आप अच्छे से नोट करते जाएं। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 12 में आपको 3 क्वेश्चन दिए गए हैं, 3 में से आपको कोई भी 2 क्वेश्चन के आंसर को लिखना है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, इसके बाद तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो सभी क्वेश्चंस के आंसर को आप अच्छे से लिखते जाएं या फिर आप वीडियो को रोककर और स्क्रीनशॉट लेकर इन सभी प्रश्नों के उत्तर को आप अच्छे से लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 है। तो क्वेश्चन नंबर 13 में आपको कुल 3 क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिनमें से आपको एनी 2 करना अर्थात कोई भी 2 क्वेश्चंस के आंसर को आपको लिखना है। तो पहले क्वेश्चंस का आंसर यहाँ से लेकर यहाँ तक हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर दूसरे क्वेश्चंस का आंसर हो जाएगा और तीसरे क्वेश्चंस का आंसर हो जाएगा। तो कोई भी आपको 2 क्वेश्चंस के आंसर को आपको अच्छे से लिख लेना है।
इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 14 में आपको कुल 3 क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिनमें से आपको कोई भी 2 क्वेश्चंस के आंसर को आपको लिखना है। तो ये आपके क्वेश्चन नंबर 14 के दूसरे क्वेश्चन और तीसरे क्वेश्चंस के आंसर हो जाएंगे, इनको आप अच्छे से नोट कर लें। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 15 है, यहाँ पर आपको 2 क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिनमें से आपको एनी वन अर्थात कोई एक क्वेश्चन से लिखना है, 75 शब्दों में लिखना है। तो यहाँ पर write the central idea of the poem a tiger in the zoo, तो इस पर आप अच्छे से इस प्रकार से सेंट्रल आइडिया लिख सकते हैं। तो ये आपके क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर हो जाएगा। तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक इस प्रश्न के उत्तर को आपको अच्छे से लिख लेना है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 16 में आपको 2 क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपको इनमें से कोई भी एक क्वेश्चंस के आंसर को आपको लिखना है। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चंस का आंसर हो जाएगा, इसके अथवा में भी आपको क्वेश्चन दिया गया है, तो दोनों में से आप किसी भी एक क्वेश्चंस के आंसर को आप अच्छे से लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपके सभी प्रश्नों के आंसर हो जाएंगे, इनको आप अच्छे से लिख लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है ताकि सभी को इसका सॉल्यूशन प्रोवाइड हो सके। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।